Welcome to geology aspirant YouTube channel. So today we going to discuss about marble. ठीक है, आज हम डिस्कस करेंगे marble के ऊपर। अब marble क्या है? एक metamorphic rock है। marble का जो भी मतलब कैरेक्टरिस्टिक है, प्रॉपर्टी है या फिर petrography है in case of metamorphic petrology, उसके ऊपर हम डिस्क, मतलब डिस्कस करेंगे। मेटामॉर्फिक पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखेंगे marble के ऊपर। ठीक है, तो हमेशा से ही एक सीक्वेंस रहा है physical characteristic, प्रॉपर्टी या फिर उसका तो बोल सकते हो टेक्सचर, स्ट्रक्चर, उसका Mineralogical composition. तो यहाँ पर भी उसी तरह हम स्टार्ट करेंगे उसका सीक्वेंस को डिस्टर्ब ना करते हुए। सबसे पहले हम देखेंगे physical character. Physical character का जब भी बात करते हैं तो यहाँ पर आपको marble जो देखने को मिलेगा hard रहेगा, लेकिन वो massive भी रहेगा, compact भी रहेगा, heavy भी रहेगा, बट यहाँ पर कलर में वेरिएशन आने वाला है। ठीक है, different different type of marble. ठीक है, हमारे पास different different type of marble है। ठीक है, ये किसके ऊपर डिपेंड करेगा? The colour of marble depends on the mineralogical composition. किस तरह का मिनरल से ये marble बना उसके ऊपर डिपेंड करता है। किस तरह का मिनरल से बना मीन्स यहाँ पर किस तरह का, किस रॉक से marble बना अगर बोला जाए तो यहाँ पर आप बोल सकते हो किस रॉक से, क्योंकि ऑब्वियसली metamorphic rock तो अब मतलब डायरेक्टली नहीं बनता, जैसे इग्नियस रॉक बन रहा है, मतलब माग्मा के बाद माग्मा सॉलिडिफिकेशन होने से आपको इग्नियस रॉक मिल रहा है, उस तरह metamorphic rock नहीं बनता। metamorphic rock मतलब एक प्रोसेस के द्वारा बनता है, टाइम के साथ ये बनता है। मीन्स प्रेशर और टेम्परेचर जब एक्ट करता है प्री एग्जिस्टिंग रॉक में तो उसके वजह से आपको metamorphic rock देखने को मिलता है। बट पर्टिकुलर किस रॉक में एक्ट कर रहा है प्रेशर और टेम्परेचर और वो रॉक का मतलब मिनरोलॉजी क्या है उसके ऊपर डिपेंड करेगा marble का colour. Okay, we have different different type of marble in point of view of colour. Colour का पॉइंट ऑफ व्यू से जब भी आप marble को देखने को जाओगे तो बहुत सारे कलर आपको देखने को मिल जाएगा marble का। तो कलर के अंदर अभी नहीं जाते, सिंपली हमने अभी क्या देखा, physical character. Physical character में हमने यही देखा कि hard रहेगा, massive रहेगा, compact रहेगा, heavy भी रहेगा, बट कलर में वेरिएशन आने ही वाला है। ठीक है, और उसका जो पेरेंट रॉक रहता है वो रहता है limestone. limestone का जब भी मेटामॉर्फिज्म होता है तो उसके वजह से आपको marble देखने को मिलेगा। अब limestone क्या एक सेडिमेंट्री रॉक है जो कि केमिकली प्रेसिपिटेशन से बनता है, या फिर आप बोल सकते हो नॉन क्लास्टिक सेडिमेंट्री रॉक है। ठीक है, अब सेडिमेंट्री रॉक तो हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया, वहाँ पर हमने टेक्सचर देखा, limestone के ऊपर भी डिस्कस कर लिया था, टेक्सचर स्ट्रक्चर सब कुछ हमने डिटेल में देख लिया। तो limestone क्या आई होप आप सबको पता ही होगा। तो यहाँ पर limestone को जब भी मेटामॉर्फिज्म होता है limestone के ऊपर, या फिर limestone के ऊपर जब भी प्रेशर और टेम्परेचर एक्ट करता है तो उसी की वजह से आपको क्या देखने को मिलेगा, marble. ठीक है, उसके उसी की वजह से मेटामॉर्फिज्म होता है limestone के ऊपर, उस और limestone क्या किस में कन्वर्ट होता है, marble में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो limestone आप फिर से याद रखिए, limestone जो है नॉन क्लास्टिक रॉक है, केमिकली प्रेसिपिटेशन के वजह से बनता है, ना कि क्लास्टिक रॉक है, ना कि मैकेनिकल वो बनता है। limestone जो है केमिकली बनता है, ठीक है, प्रेसिपिटेशन के द्वारा। तो marble का जो भी physical character था हमने देखा, कलर में वेरिएशन बहुत ज़्यादा आने ही वाला है। उसका बात करते हैं जब भी टेक्सचर का, तो हाँ टेक्सचर में आपको देखने को मिलेगा granoblastic टेक्सचर। ओके, अगेन जब हम बात करते हैं इसका स्ट्रक्चर का, तो आपको स्ट्रक्चर में देखने को मिलेगा granulose स्ट्रक्चर। अब ये granoblastic टेक्सचर क्या है या फिर granulose स्ट्रक्चर क्या है, तो हमने टेक्सचर में भी डिस्कस किया था different different type of texture detail में, और स्ट्रक्चर में भी हमने डिफरेंट डिफरेंट टाइप का स्ट्रक्चर डिस्कस किया था, ठीक है। बट फिर भी एक मतलब क्विक ओवरव्यू ले लेते हैं, एक थोड़ा सा याद करने को ट्राई करते हैं। टेक्सचर में जो हमने बोला था granoblastic टेक्सचर, सबसे पहली बात तो हमको जब भी हम टेक्सचर को देखेंगे तो यहाँ पर पहले मतलब स्टडी करना जो ब्लास्ट या फिर ब्लास्टो या फिर ब्लास्टिक जो टर्म यूज हो रहा है ये प्रीफिक्स के अकॉर्डिंग या फिर सफिक्स के अकॉर्डिंग यूज हो रहा है। यहाँ पर क्या ये प्रीफिक्स के अकॉर्डिंग यूज हो रहा है ब्लास्टिक? कभी भी नहीं। ये किसके अकॉर्डिंग यूज हो रहा है? सफिक्स के अकॉर्डिंग। जब भी सफिक्स के अकॉर्डिंग यूज होता है तो यहाँ से पता क्या चलता है, जो भी रॉक बना उसका खुद का एक अपना टेक्सचर बना, ना कि प्रीवियस रॉक का जो भी टेक्सचर था वो प्रिजर्व होकर नहीं रहा, ठीक है। रॉक में चेंजेस तो हुए पर जो भी टेक्सचर था वो भी चेंज हो गया। मीन्स टेक्सचर जो प्रीवियस रॉक का था वो प्रीवियस रॉक का टेक्सचर यहाँ पर नहीं रहा, पेरेंट रॉक का या फिर प्रोटोलिथ का टेक्सचर यहाँ पर नहीं रहा, तो उसी केस में हम बोलते हैं ब्लास्टिक। ओके, जब भी सफिक्स में लगता है तो यहाँ पर ग्रानो टर्म यूज हो रहा है, मीन्स यहाँ पर जो आपको देखने को मिलेगा इक्यू डायमेंशनल मिनरल देखने को मिलेगा, ठीक है। जो भी मिनरल रहेंगे इक्यू इक्यू डायमेंशनल मिनरल रहेंगे तो उसी को ही हम बोल रहे हैं टेक्सचर में granoblastic टेक्सचर। ऑब्वियसली टेक्सचर जब भी हम डिस्कस करते हैं तो वहाँ पर हम मिनरल का कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं, मिनरल का रिलेशन देखते हैं एक दूसरे के साथ, मिनरल का ग्रोथ देखते हैं इन केस ऑफ मेटामॉर्फिज्म। तो यहाँ पर भी टेक्सचर में वही चीज़ देखेंगे। तो यहाँ पर जो भी मिनरल का कैरेक्टरिस्टिक रहेगा वो granoblastic मीन्स इक्वी डायमेंशनली वो ग्रो करेगा मिनरल। ओके, अगेन हमारे पास है स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर का बात करते हो यहाँ पर आपको देखने को मिला granulose स्ट्रक्चर। Granulose स्ट्रक्चर का मीनिंग क्या है? Granulose स्ट्रक्चर को हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था। जब भी कोई एक रॉक रहता है हमारे पास, रॉक में डिफरेंट डिफरेंट आपको क्रिस्टल देखने को मिलेंगे, बट जो जो बड़े क्रिस्टल रहते हैं due to contact metamorphism, contact metamorphism की वजह से जो बड़े क्रिस्टल रहते हैं वो और मतलब हीट गेन कर लेने की वजह से और भी बड़े हो जाते हैं, ठीक है, और भी साइज में वो बड़े हो जाते हैं, और इसी को ही हम बोलते हैं granoblastic, इसी को ही हम बोलते हैं, सॉरी, इसी को ही हम बोलते हैं granulose स्ट्रक्चर। ओके, यहाँ पर होता क्या है, कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म होता है। कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म की वजह से जो भी बड़े क्रिस्टल है वो पहले हीट गेन कर लेते हैं, हीट गेन करने की वजह से ये और भी ज़्यादा साइज में ग्रो कर लेते हैं। ग्रो करने की वजह से आपको स्पॉटेड स्पॉटेड अपीयरेंस दिखता है metamorphic rock में, वही स्पॉटेड अपीयरेंस को ही हम बोलते हैं in case of structure granulose structure. तो यहाँ पर जो बड़े बड़े क्रिस्टल है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं porphyroblast. But in case of igneous petrology जो भी बड़े बड़े क्रिस्टल रहते हैं उसी को ही हम बोल रहे थे फेनोक्रिस्ट। बट यहाँ पर हम जब भी बात करेंगे मेटामॉर्फिक petrology में तो यहाँ पर बड़े बड़े क्रिस्टल को हम बोलेंगे पोर्फिरोब्लास्ट। तो यही है उसका स्ट्रक्चर और टेक्सचर। अब बात करते हैं जब भी Mineralogical composition, तो यहाँ पर आपको कैल्शियम कार्बोनेट रिच आपको मिनरल देखने को मिलेगा इन केस ऑफ marble, ठीक है। तो Calcite आपको देखने को मिल सकता है, dolomite भी देखने को मिल सकता है। तो ये था ऑल अबाउट marble. कुछ भी डाउट हो कमेंट कर दीजिए, वीडियो अगर अच्छा लगा लाइक कर दीजिए। Thank you for watching.